पता नहीं मेरे को ऐसे अचानक से वो वाला टाइम याद आ गया। रिमेंबर जब एक गाना फेमस हुआ था, बहुत ही ज्यादा हर जगह चल रहा था, दमत कसीता द द दमत कसीता आए। भाई टिकटॉक ने भी क्या क्या फैला दिया था, मतलब जो बंदा टिकटॉक यूज भी नहीं कर रहा उसे भी पता रहती है कि क्या चल रहा है। तो क्या ऐसे मैं चैंपियंस ऑफ द वर्ल्ड में हूं 3dxchetan एंड आज हम देखने वाले एक और अनपॉपुलर ओपिनियन wrestling ओपिनियन के बारे में कि भैया कौन सा है। और साथ ही साथ उसके अलावा अगर आपने और भी unpopular opinions नहीं देखे wrestling Edition के, तो जो हैशटैग आ रहा होगा वीडियो के नीचे उस पर आप क्लिक करके सीधी आपको वीडियोस दिख जाएंगी। बट एनीवेज जो आज का आया है वो John Cena underscore W W fan की तरफ से आया है। उन्होंने लिखा है कि Brock Lesnar versus Roman Reigns will outshine Styles versus Edge, which is not just an opinion but ये बहुत बड़ा क्लेम भी है because Roman Reigns versus Brock Lesnar are not known for their wrestling match. ऐसा लोग एक्सपेक्ट नहीं कर रहे हैं कि हाँ इनका मैच जो है बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होगा। कहीं ना कहीं लोगों के अंदर ये है कि हाँ चलो इंटरेस्टिंग मैच हो सकता है बट अच्छा शायद से ना हो, ऐसा लोगों का मानना है because इनकी हिस्ट्री इस तरह की रही है। हालांकि wrestlemania 31 का आप देखोगे तो मेरे को तो लाइक पर्सनली बताऊं तो मेरे को वो वाला मैच अच्छा लगा था और एंडिंग भी बढ़िया ही थी। बट हाँ ये कि उसके बाद लोगों को नहीं पसंद आया जो क्राउन ज्वेल वगैरह में मैचेस हुए थे। सो ये I think Styles versus Edge को आउटशाइन कर पाना मुश्किल होगा। अब आप लोग कहोगे कि स्टाइल्स वर्सेस एज को ही पिक क्यों किया, because अगर आप wrestlemania के दोनों कार्ड देखोगे तो इकलौता एक ऐसा मैच निकल के आ रहा है जो कि when it comes to you know pro wrestling in ring work Styles versus Edge को कोई भी आउटशाइन नहीं कर पाएगा। ये तो डेफिनेटली सी बात है। उसके अंदर अगर कुछ वैसे मोमेंट्स हो गए तो तो शायद और भी ब्लॉकबस्टर मैच ये बन सकता है। निक्की बेला शायद इस चीज से डिसएग्री करे, उनको तो लगेगा कि Ronda Rousey versus Charlotte Flair तो सभी को आउटशाइन कर देगी, तो इसीलिए उनके ऊपर तो हम नहीं जाने वाले। And since we are talking about John Cena WWE fan, वो भी निक्की बेला के ऊपर नहीं जाएंगे because you know John Cena and Bella. <laughs> But Styles versus Edge मेरे हिसाब से जिस तरह का ये मैच है ना, ये नाइट वन में होना चाहिए, because स्पेशली मैं तो कह रहा हूँ कि नाइट वन के मेन इवेंट में होना चाहिए। पर अगर मेन इवेंट में भी नहीं होना हो रहा तो ये नाइट वन का बहुत ही बढ़िया बैंगर ओपनर बन सकता है। मतलब नाइट वन और नाइट टू में ऐसे मैचेस तो होने चाहिए मेन, जिसको देखने के लिए लोग आए। अभी लोग सोच रहे थे कि चलो दो चैंपियंस है, दो अलग अलग मेन नाइट्स में दोनों चैंपियंस के मैचेस देखने को मिल जाएंगे, पता क्या चला अब ये तो एक ही नाइट में होने वाला है। बट डेफिनेटली मेरे को लगता है कि ये काफी अनपॉपुलर है। और स्टोरी लाइन वाइज तो देखा जाए तो Roman Reigns वर्सेस ब्रॉक की काफी लंबी चल रही है बाकियों के मुकाबले, एंड उसको मेन इवेंट स्टेटस का भी दर्जा दिया, दिया जा रहा है। तो ऐसे में मेरे हिसाब से बहुत ही ज्यादा मुश्किल होगा Brock Lesnar versus Roman Reigns का कि वो एज वर्सेस स्टाइल्स से कम दिखे। अब क्योंकि मेन इवेंट ही उससे खत्म होने वाला है तो बिग चांसेस हैं कि लाइक लोग जो है इस चीज को ही ज्यादा याद रखेंगे।
बट हाँ when it comes to in ring work maybe Styles versus Edge can pull off but I hope कि लाइक दोनों ऐसे मैचेस हो जिनको देख के डिसअपॉइंटमेंट ना हो कि यार ये क्या हक दिया। इन दोनों में से एक मैच अच्छा हो तो चलेगा बट अगर दोनों ही अच्छे मैच हो गए तो तो मतलब तो तो फिर wrestlemania का दिन ही सक्सेसफुल हो गया ना। फिर तो पता चल जाएगा कि चलो दो wrestlemania रखने का फायदा हो रहा है, वरना तो फिर एक ही wrestlemania भी तुम रख सकते थे। सो I think मैं इसके अनपॉपुलैरिटी को अगर मैं मार्क्स देना चाहूंगा, I think I will give eight out of ten because Styles versus Edge का ही लोग मान रहे हैं, और अगर कोडी वर्सेस रॉलिंस भी होता तो ये दो मैचेस रहेंगे जो कि लोगों का मानना है कि रोमन वर्सेस ब्रॉक से ज्यादा अच्छे हो सकते हैं। Again when it comes to match wise moments में तो मेरे को लगता है रोमन वर्सेस ब्रॉक कुछ ना कुछ कर ही लेंगे। पता नहीं मेरे को तो ऐसी फीलिंग भी आ रही है कि जो ऑस्टिन के साथ हुआ था वही ना हो जाए। जैसे ऑस्टिन के लिए विंस मैकमैहन आ गए थे ना मैच के अंदर, वैसे कहीं इस मैच में भी हमें विंस मैकमैहन की इंटरफेरेंस ना देखने को मिल जाए। एनीवेज कमेंट्स की तरफ बढ़ लेते हैं अब काफी अच्छे अनपॉपुलर ओपिनियन के बाद, जिसमें रामू कालिता ने लिखा है कि विनोद बहुत ही बढ़िया। देखो मेरे को पता है कि जैसे स्ले पॉइंट की वीडियोस हो सकता है कि पुरानी वीडियोस भी अभी लोग देख रहे होंगे, बट इसका ये मतलब नहीं है कि भाई अब आप ट्रेंड शुरू करोगे तो वो शुरू हो जाएगा, ऐसा नहीं होता। आप लेट हो सर जी, एक साल लेट हो आप पूरे। आशीष लजानी ने लिख दिया साला कुछ भी वीडियो मत बना, मजा नहीं आ रहा है। अभी तुम्हें मजे देने के लिए मैं क्या करूं, ऑल एलीट wrestling की तारीफ करने लग जाऊं क्या? इतना मेरे से नहीं होगा पाप भाई साहब, भगवान मेरे को उठा ले उसके पहले। I love games ने लिखा है एनडब्ल्यूए में कितने लोग थे, डोंट गूगल. मैं गूगल करूंगा भी नहीं। इनफैक्ट मैं इतना कहूंगा कि जितने नंबर अंबानी की पासबुक में होगा ना, उतना ही नंबर एनडब्ल्यूओ का भी था। बहुत बंदे थे भाई सब, बहुत बंदे। मतलब अगर एनडब्ल्यूओ के बीच में दरार आती ना तो तीन wrestling कंपनीज खुल सकती थी। एनडब्ल्यूओ में इतने सारे बंदे थे कि अगर वो सब रिटायर होते तो सभी को पेंशन मिलनी मुश्किल थी। एनडब्ल्यूओ में इतने सारे बंदे थे कि जो यहाँ पे नारा आया था ना एक बार कि सबका साथ सबका विकास, वो एनडब्ल्यू के लिए ही आया था। एनडब्ल्यूओ में इतने सारे बंदे थे कि अगर उनकी कंट्री क्रिकेट खेलती तो उनका खुद का एक वर्ल्ड कप का टूर्नामेंट हो सकता था। गौरव ने लिखा कि imagine Roman Reigns twerking and dancing like Big E. अगर आपने नहीं पता तो ये इसके जो पहले वाली वीडियो आई थी उससे रिलेटेड है, Roman Reigns वाली, तो उसमें कुछ ऐसा हुआ था जिससे रिलेटेड एक कमेंट है, जिसके रिप्लाई में डब्ल्यू आर व्यूज ने, डब्ल्यू आर व्यूज प्रिंस ने लिखा कि उसका भी एटीट्यूड स्टेटस बना देते रोमन बेबीज। भाई ये इतना फनी है because जिसको पता है भाई उसको हंसी आएगी, क्योंकि अगर आपने देखा होगा Roman Reigns के लोग क्या व्हाट्सएप स्टेटस डालते हैं भाई साहब, और मेरे को अच्छे लगते हैं पता नहीं क्यों। मतलब जिस तरह से वो सॉन्ग यूज करते हैं, जिस तरह से Roman Reigns के लिए वो जैसी बीट ड्रॉप होती है वैसी सुपरमैन पंच या स्पीयर आता है, मेरे को तो पता नहीं अच्छा लगता है देखने में। बट अभी समझ में आ रहा है कि अगर वो ट्वर्क भी करते तो तो ओहो फिर तो शायद से वो यूट्यूब पे नहीं आता। I love games ने लिखा Roman was in authority for some time. देखो यार अथॉरिटी में तो थे, लेकिन वो the shield की तरह थे, एक पूरी the shield थी उनको as a bodyguard use कर रही थी अथॉरिटी। तो मैं सेथ रॉलिंस की तरह वाला बात कर रहा था कि जिस तरह से सेथ रॉलिंस को यूज किया वर्सेस जिस तरह से द शील्ड यूज हुई, आई थिंक बहुत बड़ा डिफरेंस था। मिस्टर हैग्स ने लिखा, bro doesn't mean to offend you, I love your videos and humour. Oh my god, I am offended now. You love my videos, how, why? But don't you think you are getting less for what kind of vast knowledge you have? मतलब शायद किसी और फील्ड में शायद इतनी नॉलेज होती, you may be earning और getting much more, just a thought. I think मतलब ये तो मेरे को अंदर से पता था, but now that you are also realising, अब क्या कर सकते हैं बताओ। ऊपर से डर और ये लगता है कि ये wrestling चीज ही ऐसी है कि ये कम ही होने वाली, it is not like cricket कि भैया हाँ बढ़ रही है, और अगर बढ़ भी नहीं रही तो चलो एटलीस्ट कांस्टेंट पेस पे तो चल रही है, बट wrestling गिर रही है भाई, तो सोचो क्या ही अंदर से डर लगता होगा। बढ़िया, thank you for the wishes bro. And Sanyam Chadha ने लिखा है कि being honest I want Seth Rollins to win over Cody Rhodes. कोई भी एईडब्ल्यू से आकर wwe के एक, एक बड़े सुपरस्टार को कैसे हरा सकता है? ये तो खैर ऑब्वियस सी बात है सेथ रॉलिंस का, बट ये है कि रॉलिंस वर्सेस रोड्स जो होगा, आई डोंट थिंक सो कि वो फिर क्लीन भी होने वाला है। You know what I am saying, कि हो सकता है कि उसमें कुछ पागलपंती हो जाए, बिकॉज नोइंग विंस मैकमैहन, वो नहीं चाहेगा कि सेथ रॉलिंस भी हारे, वो नहीं चाहेगा कि फिर कोडी रोड्स का कॉन्ट्रैक्ट भी खराब हो, तो इसीलिए दोनों की म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग के चलते यहाँ पे कुछ यू नो डिस्क्वालिफिकेशन टाइप भी देखने को मिल जाए। वो अलग बात होगी अगर नंबर वन कंटेंडरशिप हुआ तो। But anyways that's it for this video. Definitely comments में भी लिखकर बताना अपने thoughts on that unpopular opinion. Do you also think कि एज वर्सेस स्टाइल्स जो है उससे ज्यादा अच्छा रेंस वर्सेस लेसनर का मैच होगा? कमेंट्स में लिखो, और अगर आपको वीडियो पसंद है तो प्लीज लाइक करो, शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो।
wrestling फैंस को पास बुलाया, मीठे शब्दों से सबका दिल था चुराया, अपने नाम का सच टम था बनाया, दो लाख का इसने परिवार था जुटाया। पर समय की मार है ये मेहनत की हार है, ये खुद को बदलना तो मेरे शब्दों के विचार है। अफसोस है कि आज सबने इसको भुलाया, फ्राइडेज को इसने आर के ओ था लगाया, फ्राइडेज को इसने आर के ओ था लगाया।